हरिओम प्रिय दर्शकों, यदि आपकी मीन राशि या मीन लग्न है तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा। इस वीडियो में हम बात करेंगे अक्टूबर 2023 कैसा रहेगा, नवग्रह आपको क्या रिजल्ट देंगे। यह राशिफल आपके चंद्र राशि के आधार पर है, इसे आप लग्न राशि और ना पता हो तो नाम राशि से भी देख सकते हैं। आइए सबसे पहले जान लेते हैं ग्रहों की स्थिति। तो आपके द्वितीय भाव में गुरु और राहु विराजमान हैं, तो आपके षष्ठम भाव में शुक्रदेव विराजमान है और सप्तम में सूर्य, बुध और मंगल। तो आपके अष्टम भाव में केतु महाराज विराजमान हैं और आपके व्यय भाव में शनिदेव। तो ये है ग्रहों की स्थिति। तो ये नवग्रह है अक्टूबर के महीने में कैसा रिजल्ट देने वाले हैं और कुछ खुशखबरी भी है आपके लिए। तो आइए जानते हैं क्या खुशखबरी है और क्या रिजल्ट आपको नवग्रह ये देंगे। तो यहाँ पर स्वास्थ्य की बात की जाए तो स्वास्थ्य बेहतर रहने वाला है, क्योंकि अब देवगुरु बृहस्पति बहुत ज़्यादा मजबूत हैं, बहुत ज़्यादा बलवान स्थिति में हैं। ये आपके <clears throat> द्वितीय भाव में गोचर कर रहे हैं, अब राहु से मुक्त होने वाले हैं और वक्री अवस्था में हैं। तो कहीं ना कहीं स्वास्थ्य को लेके स्थितियां बहुत बेहतर हैं और सूर्य की भी दृष्टि पड़ रही है जो कि बुधादित्य योग का निर्माण कर रहे हैं। तो स्वास्थ्य को लेके बेहतर स्थिति आपको देखी जाएगी। हाँ, ये जरूर है कि व्यय भाव में शनिदेव हैं, थोड़ा सा ये मुश्किल खड़ी करेंगे, परंतु यदि आपकी जन्म कुंडली में इनकी स्थिति बेहतर है तो स्वास्थ्य को लेकर कोई खास चिंता नहीं देखी जाएगी। अब हम बात कर लेते हैं विद्यार्थियों की, स्टूडेंट की। स्टूडेंट के लिए भी बहुत बढ़िया समय है, क्योंकि यहाँ पर स्टूडेंट के लिए स्थितियाँ कहीं ना कहीं देवगुरु बृहस्पति मजबूत बनाएंगे और सूर्य भी मजबूत बनाएंगे। हाँ, ये ज़रूर है कि यहाँ पर चंद्रमा की राशि है तो थो, थोड़ा उतार चढ़ाव, कभी अच्छी स्थिति कभी डाउन हो जाएगी, क्योंकि चंद्रमा का राशि परिवर्तन सवा दो दिन में होता रहता है। थोड़ा सा सचेत रहें, बाकी स्थितियाँ आपके पक्ष में ही दिखाई दे रही हैं। अब हम बात कर लेते हैं लव पार्टनर की। तो लव पार्टनर को थोड़ा सावधान रहना होगा। लव पार्टनर के लिए बेहद ज़रूरी है कि अपने वाणी में कंट्रोल रखें, क्योंकि वाद विवाद की स्थिति पैदा हो सकती है और लव पार्टनर को कहीं ना कहीं अब ब्रेकअप की स्थिति तो नहीं कही जाएगी, फिर भी काफ़ी ज़्यादा मन मुटाव की स्थिति पैदा हो सकती है। तो आपको थोड़ा अपने वाणी में, अपने विचारों में बेहतर स्थिति रखना है। बाकी भाग्य जब बेहतर होता है तो स्थितियां संभल जाती हैं। अब हम बात कर लेते हैं दाम्पत्य जीवन की। दाम्पत्य जीवन बहुत बढ़िया रहने वाला है। दाम्पत्य जीवन में स्थितियां ठीक है, आपको कहीं ना कहीं आपके जो पार्टनर हैं उनके जीवन में स्वास्थ्य लोग स्वास्थ्य को लेकर जो समस्याएं थी वो दूर होंगी, साथ में धन लाभ भी होता हुआ दिखाई देगा और हर एक तरह से बेहतर स्थिति देखी जाएगी। अब जो कि सूर्य यहाँ पर हैं और काल पुरुष की कुंडली में देखा जाए तो सूर्य यहाँ पर काफ़ी कमज़ोर स्थिति में होते हैं, फिर भी इस समय अपने बुध की राशि में हैं और बुध के साथ भी हैं, तो ये बहुत अच्छी स्थिति है। तो दाम्पत्य जीवन बेहतर है, व्यापारियों को भी धन लाभ होता हुआ दिखाई दे रहा है और आपके मान सम्मान में वृद्धि होती हुई दिखाई दे रही है। खासकर उन लोगों के लिए जो लोग आ, सरकारी क्षेत्र से जुड़ा हुआ कोई काम करते हैं, उनको विशेष लाभ मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। अब हम बात कर लेते हैं करियर की। तो करियर की करियर की स्थिति बहुत मजबूत है। आपको कहीं ना कहीं देखा जाए तो बेहतर है, आपको धन लाभ भी होगा, अपने नौकरी पेशा के क्षेत्र में आपको मान सम्मान भी मिलेगा और आप आगे बढ़ना चाहते थे तो आगे बढ़ने का भी मौका मिलेगा, अर्थात प्रमोशन की स्थिति भी आपको बन सकती है। अब ये जरूर है कि शनिदेव आपके व्यय भाव में हैं, वो थोड़ी बाधा उत्पन्न करेंगे, फिर भी यहाँ पर देवगुरु बृहस्पति बहुत मजबूत स्थिति में हैं, इसलिए <clears throat> ये भी अपना काम तो करेंगे ही, क्योंकि इस समय बहुत बलवान स्थिति में है और शनिदेव भी बहुत बलवान स्थिति में है। अब डिपेंड करेगा कि आपकी जन्म कुंडली में ग्रहों की स्थिति क्या है, देवगुरु बृहस्पति की स्थिति, शनि की स्थिति क्या है। तो आप अधिक जानकारी के लिए अपनी जन्म कुंडली का विश्लेषण भी करवा सकते हैं, दिए हुए नंबर पे व्हाट्सएप कर सकते हैं। तो प्रिय दर्शकों, बहुत बेहतर स्थिति है मीन राशि वालों के लिए। अक्टूबर का महीना अच्छा रिजल्ट देने वाला है। कुछ सावधानियां उन्हें जरूर रखें, आपने सुनी ही। और अब हम जान लेते हैं उपाय। तो एक तो आपको भगवान सूर्य की आराधना करना है, भगवान सूर्य को अर्घ देना है, भगवान सूर्य के मंत्रों का जप कर सकते हैं। और देवगुरु बृहस्पति को मजबूत करना है, नित्य प्रति मंदिर जाइए, भगवान के दर्शन करिए, बड़ों का सम्मान करिए और संभव हो तो केसर का तिलक भी लगा सकते हैं और यदि ना मिल पाए तो हल्दी का भी तिलक लगा सकते हैं। इससे भी कहीं ना कहीं आपके करियर के क्षेत्र में बलवान स्थिति आपको मिलेगी। और हनुमान जी की आराधना जरूर करते रहे, आप कर ही रहे होंगे। शनिदेव के प्रभाव से साढ़े साती आपको प्रथम साढ़े साती ढैया कहा जाए तो लग गई है। और तो हनुमान जी की आराधना करते ही रहिए, आप कर ही रहे होंगे। तो बस यही यही कुछ उपाय थे, भगवान सूर्य की आराधना और भगवान हनुमान जी की आराधना करते रहिए तो आपकी स्थितियाँ बहुत मजबूत रहेंगी। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।